बिसमिल्लाहिर रख्मान ररहीम मेरा नाम शाहब इसलाम है यूटुब चैनल के उपर और हमारा एक्सल बैसिक चल रहा है स्टार्ट और आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको सेल्स डेटा रिपोर्ट बनाना बताऊंगा यह मेरी वीडियो 26 है इससे पहले जो मैंने वीडियो अपलोड की है बेसिक एक्सल के हवाले से उसमें बहुत सारे फॉर्मूलें शीट से जो यह सीरीज चल रही है अभी इसकी वीडियो 26 है वह भी आप देख सकते हैं मेरा यूटुब चैनल शाहब इसलाम जाकर उसके ओपर मैंने प्लेलिस बनाई हुए चलिए आईए स्टार्ट करते हैं एक्सल ओपन करने के बाद सबसे पहले यहां से हम सेल्ट कर रहे हैं सेल्ट करने के बाद हम में मर्ज एंड सेंटर है है यहां पर हेडिंग देने के बाद बाहर क्लिक करेंगे किसी भी सेल्ट पर फिर दुबारा इसी सेल्ट पर जो मर्जन सेंटर किया था और इसके ओपर आने के बाद यहां से हेडिंग इसका साइस कलर और यहां से फॉंड कलर चेंज कर दिया है हेडिंग को यह दूसरी देखते हैं कि अधिए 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 इसके अंदर हमें सबसे पहले कॉलम बनाना है आइटम कोड़ आइटम नेम प्रोड़क्ट रेट कॉन्टिटी ऑनाइट है अधिए अधिए अमाउंट के बात टएक्स कमीशन और इसके बाद आखरी में आ जाएगा तोटल यहां पर रॉड नमबर फाइफ पर यह नाम मैंने टाइप किये हुए यहां जिस रॉड की हमें हाइट बढ़ानी है इस जगा जहां फाइफ लिखा वर इसकी मुझे हाइट बढ़ानी है इवर किलिक करेंगे किलिक करके माउस को मैं थोड़ा सा नीचे कर रहा हूँ ताके हाइट बढ़ी हो जाए रॉकी उसके बाद पूरी रॉस लैक करें जिस पर हैडिंग टाइप की है उसके बाद यहां से सेंटर कर दें इसे भी बॉडर थोड़ा सा बोल्ड कर दें इसको बढ़ा कर दें कि साइस के बाद आप यहां से अगर फॉंट चेंज करना है तो वह भी आप अपनी मर्दी से रख सकते हैं हाइलाइड कलर यही रहना देते है राइटिंग उसके बाद जहां तक हमें इंटरी आ करनी है जितने हमेरे पास कोड आ रहा है या इंप्लॉई होँगे उस हिसाब से हम स्यलेक्शन बनाएंगे स्यलेक्शन बनाने के बाद यहां से बॉर्डर में आकर कर देंगे सबसे पहले प्रोडॉक्त क्या कोई भी कोड होगा या कोशिश करियेगा,крет्ङ्ट जो भी कॉलम रखते हैं कोड होगा, या आइटम कोड के 이urable was, serial number के अलावा än से भी आप रख सकते हैं को Date के अलावा Dep metro, invariT never भी यहां से आप शुरूर, शुरूर कर सकते हैं, तो इसके लिए यहां मैंने होड का कॉलम मना या था कोई फी जो product का code के लिखेंगे कोटके बाद माउस इसके corner cell पे लेके अभी फिल्हाल practice की लिए यह हमाब करेंगे काम तो आप इसी को drag कर दियेगा माउस के corner पे 포인्टर लेयेगा cell के corner पे पॉइंटर लेयेगा और माउस को keyboard से control के साथ नीचे तक drag इसकी भी अलाइमेंट सांटर कर देते हैं बॉल्ड कर देते हैं थोड़ा अच्छे यहां आइटम नेम आइटम नेम की जगा इंपलाई नेम भी कर सकते हैं इंपलाई नेम कर दें प्रोडेक्ट के अंदर हम आइटम टाइप कर देंगे इसके इलावा नेम में नाम इसके सारे नाम आ जाएंगे यहां लिस्ट मैंने पहले से एकसल में बनाकर सेफ की वी है अगर आप नियू देखने से वाले तो मेरी पिछली वीडियो जाकर देख सकते हें कसटम यट कस्टम लिस्ट के नाम से मैंने बनाई वीडियो उसमें किस तरह से हम अपने प्रड़क्ट के एक्ड़लाई के कोई भी बनाईवी लिस्ट एकसल में किस तरह सेफ कर सकते हैं ने बताया हुए तो यह आपको पता चल जाएगा फिलाल अगर नहीं पता तो आप मैनुवल के नाम लिख सकते हैं उसके बात प्रोड़क्ट के नाम आ जाएंगे प्रोड़क्ट जो भी बिजनिस होगा या जो भी आइटम नेम होंगे वह प्रोड़क्ट वाले कॉलम में टा कौन्टिटी जितनी तदाद में ये सेल्ज हुए हैं वह मैंने यहाँ पर इंटर किया है कैलकुलेशन से करेंगे यह आप टाइम बचाने के लिए मैंने किया था यह आप लिख लियेगा इसके बाद अमाउंट थो आके कैल्कुलेशन होगी amount में आएंगे equal, equal के बाद rate को select करेंगे, select करने के बाद multiply कर देंगे quantity, enter, enter करने के बाद formula को नीचे तक लेके आ जाएंगे, sell, drag कर देंगे, tax भी होगा, government को tax rate करने के लिए इसमें फर्स कर लें, 5% tax देना है हमें, तो equal tax निकालने के लिए amount select करेंगे, multiply का sign keyword से लगाएंगे, keyword से multiply करने के बाद sign लगाने के बाद जितने percent tax है, मिसाल के दूर पर 5% तो यहां 5 लिखेंगे, और shift के साथ जो alpha बैट के ओपर numeric keys आ रही होती है, इसमें symbol दिये होते हैं, यहां से shift के साथ 5 प्रेस करेंगे तो percent का sign भी लिखावा जाएगा, इंटर, इंटर करने के बाद tax आगिया, first वाले का इसको आप नीचे तक यहां से drag कर देंगे, इसी तरह commission निकालना है कि जिन employees ने sale किया है यह, उनको 2% commission देना है, तो इसके लिए आप क्या करेंगे, equal, amount, select, multiply, 2, 2 लिखने के बाद shift के साथ होई 5 का बिटन प्रेस करेंगे, percent का sign आगिया, enter, cell, enter करने के बाद दुबारा cell पर आए, cell के corner पर, mouse parental आने के बाद, drag कर देंगे, इसे, total के लिए, amount को, tax को, और commission को, सब को plus करके check करना पड़ेगा हमें, तो इसके लिए हम, equal, sum का formula लगाएंगे, bracket open, equal, sum, bracket open, bracket open के बाद, amount, tax, commission, तीनों को select किया, bracket close, तो इस तरह से हमारा total आगिया, यहाँ पर, अब सब के लिए हमें सांसर को निकालना है, तो इसके लिए मौस के corner पे लिए और drag कर दे, यहाँ तक यह complete हो गई, इसको और अच्छा करने के लिए, पॉर्मेटिंग और अच्छी भी कर सकते हैं, कोई company या जिस brand का हम ये काम कर रहे हैं, तो उसका कोई logo भी हम insert करा सकते हैं, logo, लाज़मी सी बाद है, picture फॉर्मेट में होता है, और Microsoft Excel के अंदर picture insert करने के लिए insert menu में आते हैं, यहाँ picture का option है, इस पर click करेंगे, insert क्लिक करने के बाद यहाँ, एक logo मेरे पास save हुआ हो था, वो मैं इसके उपर set कर रहा हूँ, काम को जितना अच्छा बनागर करेंगे, उतना अच्छा लगेगा आपको, अगर इसे crop करना है, जैसे white background आ रहा है, तो यहाँ picture insert करने के बाद format menu शो हो रहा है, format menu के अंदर crop option ह जो दिया हूँ होता है, crop जो होता है, picture के part को minus करने के लिए होता है, जो file tool में बहुर का part minus करना है, तो हम उसको crop करता है, picture एक बाद देख लिए, picture tool जब show होती है, जब picture पर click होगा, अगर आपने बाहर कहीं click किया हुआ है, तो यहाँ कोई menu ने show हो रहा हुआ है, जब picture पर click करेंगे, तो फिर यह menu show होगा, इसमें आगे crop पर click करें, crop पर करने के बाद यहाँ देखेंगे, crop के option show कर रहा है, points इसको पकड़ेगे, crop करनी है, जहां तक वहां तक लेकर रहा है, यहां से इसको crop करता है, यहां से इसको, enter करेंगे, crop fly ब हो जाएगा, यह बाहर क्लिक करे कई भी cell पर, अब इसको उठा किया, set करेंगे, और मजीद border वगएरा, या कोई effects वगएरा देने हैं, तो हम यहां से भी के उपर दे सकते हैं, और यह थे वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, समझ में आई होगी, इसको देखकर इसकी practice करेंची तरह से मिलते हैं next video में, अगर यह अच्छी लगी है तो like करें, share करें दोस्तों के साथ, और मेरे चैनल को subscribe करेंगे, मिलते हैं next video में अपना ख्याल लगएगा, अल्ला हाफिज हो